जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज मैं आपको ये बताऊंगा कि जो माता काली के भगत होते हैं वो आपसे तेल क्यों मंगवाते हैं, तेल की बोतल क्यों मंगवाते हैं पूछा के टाइम पे या आपके बारे में जानकारी देने के लिए। इसके विषय, इसी विषय पर मैं आज आपको इस वीडियो में जानकारी दूंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको ये बता दूं कि अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार इस चैनल पे आए हैं, वीडियो देख रहे हैं मेरी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक करना, शेयर करना। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि ऐसा क्यों होता है। देखिए दोस्तों, जो माता काली की उपासना करी जाती है, उनकी साधना करी जाती है और उनके लिए जो दीपक जलाया जाता है वो तेल का दीपक जलाया जाता है। विशेष रूप से तेल का दीपक ही जलाया जाता है, फिर चाहे वो तिल के तेल का दीपक हो, चाहे वो सरसों के तेल का दीपक हो। और माता काली के जितने भी साधक हैं, जितने भी भगत हैं, सब के सब तेल का ही दीपक जलाते हैं माता काली के लिए। माता काली के मंदिरों में भी तेल का ही दीपक जलाया जाता है, उनके सिद्ध पीठों में और उनके सिद्ध स्थानों में भी तेल का ही दीपक जलाया जाता है और भैरव जी के लिए भी तेल का ही दीपक जलाया जाता है। तो जब माता काली की सिद्धि जो साधक होते हैं, जो भगत होते हैं, उनका अनुष्ठान करते हैं और तेल के दीपक की ही अखंड जोत वो लोग भी जलाते हैं, तो जब वो किसी भी व्यक्ति के बारे में उनको जानकारी देनी होती है, मैं यहाँ पर ये नहीं बता रहा आपको कि कैसे सिद्धि की जाएगी, कैसे क्या होगा, कैसे सिद्धि करते हैं, वो तो एक अलग विषय हो गया। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि तेल क्यों मंगवाते हैं, उसके पीछे का क्या रीज़न होता है, एग्जैक्ट रीज़न मैं आज आपको बताऊँगा इस वीडियो में। तो देखिए होता क्या है कि जो सरसों का तेल होता है वो माता काली के लिए वो दीपक जलाने में वो लोग प्रयोग करते हैं। अब जो सरसों का तेल होता है वो क्या करता है कि माता काली के साथ में बहुत सारी शक्तियाँ ऐसी होती हैं जो तामसी होती हैं। तामसी योगिनियाँ माता काली के साथ में चलती हैं, तामसी शक्तियाँ चलती हैं। माता काली भी खुद भी एक तामसिक शक्ति हैं, उग्र शक्ति है, माँ दुर्गा का उग्र स्वरूप है और तेल का इस्तेमाल तामसी शक्तियों के लिए ज़्यादा किया जाता है। तो होता क्या है कि जब आप अपने घर में सरसों का तेल रखते हैं तो आपके घर में जितनी भी नेगेटिव शक्ति है, जितनी भी तामसी शक्तियाँ हैं, वो सभी शक्तियाँ उस तेल के माध्यम से, उस तेल के माध्यम से उस भगत तक पहुँचती हैं। या आप ये भी कह सकते हो कि उस तेल के माध्यम से माता काली आपके घर की जितनी भी तामसी शक्तियाँ हैं, जितनी भी नेगेटिविटी है आपके घर की, वो माता काली खींच लेती हैं और खींच करके अपनी जोत में ले लेती हैं। और उसके बाद में जब जोत में आ, आपके घर का तेल डाला जाता है तो उस जोत के प्रभाव से आपके घर की सारी नेगेटिविटी, सारी तामसी शक्तियाँ जल करके भस्म हो जाती हैं, ख़त्म हो जाती हैं।
अब इसके साथ में क्योंकि आपने अपने घर में सरसों का तेल रखा था तो उस तेल के प्रभाव से आपके घर की सारी समस्याएँ, सारी परेशानियाँ, सारी दिक्कतें उस भगत तक पहुँच जाती हैं और माता काली उनको जो भी है जानकारी देती हैं, आपके बारे में सारे कुछ, सारी चीज़ें बताती हैं। तो इसीलिए इस तेल का प्रयोग किया जाता है, मंगवाया जाता है। अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और भी बता दूँ कि अगर मान लीजिए कि कोई व्यक्ति तेल ना लेकर के जाए तो क्या उस व्यक्ति के बारे में जानकारी नहीं दे सकते? देखिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। इस दुनिया में बहुत सारे भगत हैं, बहुत सारे सिद्ध हैं, बहुत सारे साधक हैं। और मैं आपको बता दूँ कि मैं हर तरह के भगत से मिला हूँ, हर तरह के साधकों से मिला हूँ, हर तरह की जानकारी मैंने प्राप्त करी है। और हनुमान जी के भगत जो होते हैं वो इस तरह की क्रिया नहीं करते। हनुमान जी के भगत, मैं देखिए सारी चीज़ की एक चीज़ एक निचोड़ में आपको बता देता हूँ कि ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है कि अगर आप तेल लेकर के नहीं जाएंगे तो वो लोग आपकी पूछा नहीं दे सकते या आपके बारे में नहीं बता सकते। देखिए, माँ भगवती जगदम्बा आदिशक्ति माता महाकाली सर्वज्ञ हैं, कण कण में उनका वास है। और ऐसा कुछ भी नहीं है कि अगर आप तेल लेकर के नहीं जाओगे तो वो आपके बारे में नहीं बता पाएंगे। इनफैक्ट सिर्फ माता काली के ही भगत नहीं, चाहे वो हनुमान जी के भगत हों या फिर माँ दुर्गा के भगत हों, माता शीतला के भगत हों, या फिर वो किसी भी संप्रदाय के हों, किसी भी पंथ के हों, किसी किसी भी देवी की, किसी भी देवता की सिद्धि कर रखी हो, हर वो व्यक्ति आपके बारे में जानकारी दे सकता है जिसने सिद्धि प्राप्त कर रखी है और जिसके ऊपर वास्तव में देवी देवताओं की पूर्ण कृपा है। क्योंकि देवी देवता सर्वज्ञ हैं, कण कण में उनका वास है, तो उनको किसी भी चीज़ की आवश्यकता नहीं है आपके बारे में बताने के लिए। बहुत सारे भगत ऐसे भी हैं जिनके पास आप कुछ भी लेकर के मत जाइए, लेकिन फिर भी वो आपके बारे में एक एक बात बता सकते हैं, आपके बारे में एक एक जानकारी दे सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ आप अगर प्रसाद लेकर के भी उनके धाम पर चले जाएंगे, उनके दरबार में चले जाएंगे, तो भी वो आपके बारे में सब कुछ बता देंगे। आप कुछ भी मत लेकर के जाइए, लेकिन तब भी वो आपके बारे में सारी जानकारी दे देंगे। कैसे दे देंगे? क्योंकि उन्होंने सिद्धि कर रखी है, उन्होंने शक्ति प्राप्त कर रखी है। ये तो तेल इसलिए मंगवाया जाता है कि अगर आपके घर में कोई नेगेटिव शक्ति है, कोई भूत प्रेत का वास है, तो उस तेल के माध्यम से वो शक्ति वहाँ पहुँच जाती है। और जब आपके घर का तेल जोत में जलाया जाता है, दीपक में जलाया जाता है, तो आपके घर की नेगेटिविटी उससे ख़त्म हो जाती है।
बाकी उसके ज़रिए आपकी थोड़ी पूछा भी बता दी जाती है, सटीक आ जाती है पूछा जो होती है। बाकी बिना तेल के भी भगत आपके घर की पूछा दे सकते हैं, ऐसी ऐसी, ऐसा कोई कम ज़रूरी नहीं है कि अगर आप तेल नहीं दोगे तो आपके घर की पूछा नहीं आएगी। तो ये चीज़ें होती हैं। बाकी हर भगत का बताने का अपना अलग अलग तरीका होता है, ठीक है। कोई तेल मंगवाता है तो कोई बिना तेल मंगवाए भी आपकी पूछा दे देता है, तो कोई बिना कोई चीज़ मंगवाए भी आपकी पूछा दे देता है, तो कोई प्रसाद मंगवाता है, तो कोई कुछ मंगवाता है, तो कोई कुछ मंगवाता है। बाकी ऐसा ज़रूरी नहीं है कि कुछ न आप लेकर के जाओगे तभी। कई लोग आपके घर से चावल मंगवाते हैं कि भाई अपने घर के चावल लेकर के आना। कई लोग आपके घर की मिट्टी मंगवाते हैं कि भाई अपने घर की मिट्टी लेकर के आना। तो सबका तरीका अपना अपना अलग अलग है। और कई लोग तो आपको अपने घर में नारियल रखने के लिए बोलते हैं, भाई वो नारियल लेकर के आना। कोई कुछ मंगवाता है तो कोई कुछ मंगवाता है। कई लोग आपको बोलते हैं कि भाई अपने घर में आप सबसे पहले ये लौंग रखिए और फिर ये लौंग लेकर के आइए, तब हम आपको जानकारी देंगे। तो हर किसी का तरीका है अपना अलग अलग बताने का। बाकी ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आपके पास में वाकई में शक्ति है, अगर आपने वा, अगर आप वाकई में सिद्ध हैं, आप आपने वाकई में भगवान की सेवा करी है, उनकी सिद्धि प्राप्त करी है, तो आपको किसी भी चीज़ की आवश्यकता नहीं है कुछ भी बताने के लिए, ठीक है। आप वैसे भी बता सकते हो क्योंकि आपके पास में शक्ति है, भगवान है, और भगवान सर्वज्ञ हैं, हर जगह है। आपके यहाँ भी है, उनके यहाँ भी है, और बाहर भी है, अंदर भी है, हर जगह भगवान का वास है। तो हर चीज़ की जानकारी आप दे सकते हैं। थोड़ा सा अपनी अपना तरीका है सबका बताने का। तो इसी के साथ में इजाज़त चाहूँगा, मिलूँगा आप सभी से अगली वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। जय माता रानी की।